आज हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ एंड Words के बारे में, यानी हम ऐसे लफ्ज़ों को पढ़ना शुरू करेंगे जिनमें ए एन एन आता हो, जैसे कि वी ए एन बनता है वैन। चलें अब इन लफ्ज़ों को साउंड्स की मदद से पढ़ना सीखते हैं। लेटर वी की क्या साउंड होती है? व। लेटर ए की क्या साउंड होती है? ए। और लेटर एन की क्या साउंड होती है? न। वी की साउंड व, ए की ए और एन की न, व, ए, न, वैन। अब आप बताएं लेटर वी की क्या साउंड है? व। लेटर ए की क्या साउंड है? ए। और लेटर एन की क्या साउंड है? न। अब आप बताएं व, ए, न क्या बनता है? वैन। बिल्कुल ठीक। चलें एक मर्तबा फिर लेटर ए और एन की साउंड को अलग से देखते हैं। ए, न क्या बनता है? एन। ए, न, एन। तो इसके साथ व की साउंड को मिलाया तो क्या बना? व, एन, वैन। बिल्कुल ठीक। इसी तरह से अब हम एक एक करके इन बाकी के लेटर्स को भी पढ़ेंगे। पहला लेटर यहाँ है सी। ये क्या लेटर है? सी। और अब आप बताएं लेटर सी की क्या साउंड होती है? क। क। अब हमने इसको मिलाना है लेटर ए और एन की साउंड के साथ, और लेटर ए और एन इनकी साउंड्स ए और न मिलकर क्या बनाती हैं? एन। एन। तो एन के साथ क की साउंड को मिलाएंगे तो ये क्या बन जाएगा? क, एन, कैन। अब आप बताएं लेटर सी की क्या साउंड है? क। लेटर ए और एन इनकी साउंड्स हैं ए और हम्म मिलकर क्या बनता है? एन। क एन को मिलाएं तो क्या बनेगा? Can. Can. अगला लेटर क्या है? यह है लेटर एम। लेटर एम की क्या साउंड है? हम्म। अब हमने लेटर एम की साउंड को एन की साउंड से मिलाना है। हम्म एन क्या बना? मैन। आप बताएं एम की क्या साउंड है? हम्म और लेटर्स ए और एन इनकी क्या साउंड बनती है? एन। हम्म एन क्या बनता है? मैन। बिल्कुल ठीक। आप देखते हैं ये क्या है? ये है लेटर पी। लेटर पी की क्या साउंड है? प। प। अब हमने प की साउंड को मिलाना है एन की साउंड के साथ। जैसे कि लेटर ए और एन मिलकर क्या साउंड बनाते हैं? एन। तो प एन क्या बनेगा? पैन। पैन। अब आप बताएं लेटर पी की क्या साउंड है? प। ए और एन की क्या साउंड है? एन। प एन क्या बनता है? पैन। पैन। अगला लेटर देखते हैं, ये क्या है? यह है लेटर एफ। लेटर एफ की क्या साउंड है? अब हमने साउंड को एन की साउंड से मिलाना है। एन क्या बनता है? Fan. Fan. अब आप बताएं लेटर एफ की क्या साउंड है? ए और एन इन दोनों की क्या साउंड बनती है? एन। एन मिलकर क्या बनेगा? Fan. Fan. चलें अब इन लफ्ज़ों को लिखना सीखते हैं। इस तस्वीर में देखें ये क्या है? ये है वैन। अब लफ्ज़ वैन लिखेंगे और इसको लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर है? यह है लेटर वी। यहाँ पर फोर लाइंस हैं और हमने इन लेटर्स को लाइन टू और थ्री के बीच में लिखना है। वी लिखने के लिए लाइन टू से थ्री तक एक थोड़ी सी इस तरह से टेढ़ी सी लाइन लगाएंगे। थ्री से फिर इसको वापस ऊपर को लेकर जाना है ऑपोजिट या दूसरी साइड पर। ये हो गया लेटर वी। इसके बाद क्या आता है? लेटर ए। इसको हमने लाइन टू और थ्री के बीच में इस तरह से सर्कल सा बनाकर लिखना है। फिर एक लाइन टू और थ्री से नीचे थ्री पर रोक देंगे। ये हो गया लेटर ए। अगला लेटर क्या है? ये है लेटर एन। इसके लिए लाइन टू से थ्री तक एक स्ट्रेट लाइन, वापस लाइन टू पर यहाँ से राउंड करना है और फिर एक स्ट्रेट लाइन लाइन थ्री पर लाकर रोक दिया। ये बन गया लेटर एन। वी ए एन क्या बनता है? वैन। अब अगली तस्वीर देखें, ये है मैन। मैन लिखने के लिए पहला लेटर कौन सा है? लेटर एम। एम लिखने के लिए लाइन टू और थ्री से एक स्ट्रेट लाइन, वापस लाइन टू पर, फिर थोड़ा सा राउंड, फिर लाइन थ्री तक लाएंगे और फिर वापस लाइन टू, फिर राउंड और लाइन थ्री पर लाकर रोक देंगे। ये हो गया लेटर एम। अगला लेटर क्या है? लेटर ए। लाइन टू और थ्री के बीच में इस तरह से सर्कल और फिर स्ट्रेट लाइन, लाइन टू से थ्री तक लेटर ए। अगला लेटर ये है एन। लाइन टू से थ्री तक एक स्ट्रेट लाइन, वापस लाइन टू पर एक थोड़ा सा राउंड और फिर स्ट्रेट लाइन, लाइन नंबर थ्री तक। एम ए एन क्या बना? मैन। अगली तस्वीर देखें, ये क्या है? ये है कैन। लेटर सी, इसको लिखने के लिए टू और थ्री के बीच में एक इस तरह से आधा सर्कल और फिर लेटर ए लिखने के लिए एक पूरा सर्कल टू और थ्री के बीच में और फिर लाइन टू से थ्री तक स्ट्रेट लाइन, लेटर ए और आखिर में आता है लेटर एन। लाइन टू से थ्री तक स्ट्रेट लाइन और फिर लाइन टू पर लाकर थोड़ा राउंड करना है और लाइन थ्री पर रोक देंगे। Letter N. C A N क्या बनता है? कैन।
अगली तस्वीर देखें, ये है पैन जिसमें अंडा फ्राई करते हैं। पहला लेटर है पी। पी लिखने के लिए लाइन टू से अब स्ट्रेट लाइन लाइन फोर तक और फिर लाइन टू से एक आधा सा सर्कल बनाएंगे और लाइन थ्री पर यहाँ लाकर मिला देंगे। यह है लेटर पी। अगला लेटर है ए। लाइन टू और थ्री के बीच में सर्कल सा बनाना है और एक फिर स्ट्रेट लाइन थ्री तक लाकर रोकना है और यह है लेटर एन। आखिर लेटर क्या है इसका? आखिरी लेटर ये है N, small N, line two और थ्री के बीच में फिर राउंड और फिर एक स्ट्रेट लाइन लाइन थ्री पर रोक देंगे। पी ए एन क्या बनता है? पेन। आखिरी तस्वीर देखें, ये क्या है? फैन। सबसे पहला लेटर है एफ। इसको लिखने के लिए लाइन वन से लाइन थ्री तक स्ट्रेट लाइन और फिर इसको हम लाइन टू पर यहाँ क्रॉस कर देंगे एक छोटी सी लाइन लगाकर। फिर है लेटर ए, एक सर्कल सा लाइन टू और थ्री के बीच में और फिर स्ट्रेट लाइन लाइन थ्री पर रोक देना है। ये है लेटर एन और फिर आखिर में है, माफ़ कीजिएगा, लेटर ए और आखिर में क्या है? लेटर एन। लाइन टू से थ्री तक एक स्ट्रेट लाइन, फिर लाइन टू पर थोड़ा सा राउंड और फिर स्ट्रेट नीचे लाइन थ्री पर रोक देंगे। एफ ए एन क्या बनता है? फैन। तो अब आपने इसी तरह बाकी की ये जो लाइंस हैं इन पर भी लिखना है, जैसे कि पहला लेटर यहाँ पर है लेटर वी, तो आपने भी इसी तरह नीचे की लाइन पर भी उसी तरह से इसको लिखना है और फिर उसके बाद ए और फिर एन। इसी तरह से ये बाकी के लफ्ज़ भी आपने लिखने हैं। ऊपर के जो लेटर्स हैं उनको देखकर आपने इसी तरह एक एक करके कॉपी करना है और इस एक्टिविटी को आपने पूरा करना है इस तरह से। अब आप इस वीडियो को दोबारा देखें और इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश करें।